बड़े टेक्स चोरी के रैकेट का भंडा फोड हुआ है। बड़े लेवल पर पूरा खेल चल रहा था टेक्स चोरी का ये ट्रांस्पोर्टर्स के साथ मिलकर इसे अंजाम दिया जा रहा था। धीरजगर्ग नाम के अधिकारी के चालीस करोड के से जादा क्यावेट संपती मिली फर्जी पतो पर खोली गई शेल कमपनियों के जरीए खरिदारी की गई पूरी जानकारी देने के लिए हमारे साथ अनिल मोरिसम हमारे समधता फोन लाइन पर है। किस तरह से पूरा ये रैकेट चलाया जा रहा था और इसे लेकर क्या पूरी जानकारी अभी तक सामने आ रही है। पूरा का पूरा का पूरा जो नेकसस है पूरा का पूरा नेकसस काम कर रहा है। पूरे के पूरे नेकसस के जरी पर देश सरकार को क्रोडों और पोर रुपे का चुना लगाया जारता और एसटीड की तरफ से बड़ा खुलासा किया गया है और जो पूरे के पूरे मामले की बात के मैं थोड़ी सी इस मामली की तरहें तक आपको बता दूँ कि एक अफ़ाय दर्ज होने के बाद एसी बी की तरफ से जो एक्साइज जो टेक्सेशन डिपार्टमेंट के कुछ वरिश चादिकार जिनके नाम आये थे वो रड़ार पर एसी बी ने लगा दी तो और तल एसी बीने कर दो चाप एमारी की है आई एरस भी अजगर को विरुस्तार किया कैसे ये पूरा र Rede काम कर रहा था ये पूरा जो नेक्सिस बनाय घया था इसमें दीरजगर का नाम सामने आरहा है कैसे ये पूरा रैकिट का रहा था ये पिस तरहां से यह पूरी टेक्स्टुरी हो रही थी देखिए जो पूरे के पूरे नेक्सिस की बात करें जो F.I.R. 222 में 408 नमर F.I.T. वो दर्जविडी उसके तहट जो खुलासा हुआ जो खुलासा में सामने आया था कि जो ट्रांस्पोर्टर है जो फरीदाबाद गुरुग्राम के एंचेर के जो बड़े ट्रांस्पोर्ट फर और एकशारी जो ट्रांस्पोर्टर की तरफ से मंठली इन अथिकारीों को दी जाती है रूज्य माल z brnh. है उस माल में कहीं न के जो टेक्स टोरी होती है बड़े सब्सक्राइब प्रांस्पोर्टरों के मिली बखती है दिन अधिकारियों से होते हैं कि तरसे बकाइदा लिस्टें प्रोवाइड कर आए दाती है कि दिकारियों को कि गुरूगराम हाइवे पर या फ्रीदाबार हाइ जो प्रावरेजिकार्व से सेटिंग नहीं करते थे, उनके पकर लियाजाते थे उंको उपर भारी भरकम जुर्माना लगायाजा था था लागों करोड रूपे जुर्माना लगाया था तो पेन पर एक बदा लैक्सर चल गासा था मामले का खुलाता हो उसके बाद से ACB की तरफ से उसक्ती विजिलेंस होती थी इस पूरे के पूरे मामले को रणार पर लिया गया और आए रेस्ट धीरदगर का नाम आए अब दीरदगर के अगर बात करें फिलहां दो मामला सामने आ रहा है कि 40 क्रोड की तो अवैद जो है न अब देखना यह होगा कि क्या कुछ निकलता है क्योंकि एक बड़ा नेकसिस है बड़ा पूरा का पूरा गिरो गाम करपेंच में ट्रांस्पोर्टर भी होते हैं अधिकारी भी होते हैं करमचारी भी होते हैं अनिल इतना तो तैह है कि सिर्फ अकेली धीरजगर्ग नहीं बेशक धीरजगर इस मामले में अभी तक उनका नाम खुलकर सामनी आ रहा है इनिशनल एक्साइस इंटेक्सेशन कमिशनर है एक बड़े लेवल की अधिकारी लेकिन स इस पूरे के पूरे नेक्सस को लीड कर रहे थी लेकिन उनके नीचे भी एक लंबी कतार मिलेगी ताहिए